गुट मॉर्निंग स्टुडेंट्स, तुडे वी आर गुएंग टू लर्न अबाउट सब्ट्रेक्शन्स, सब्ट्रेक्शन्स का मतलब क्या होता है घटाना, माइनस करना, इट मिस जो नंबर दिया हुआ है और एक नंबर को उसमें से घटाना, क्या कहलाता है, चलिए मैं आपको एक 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 जांपल बताती हूँ, count the objects and subtract the number, क्या है, let's start, how many apples, let's count, one, two, three, अब हमें क्या लिखना है बटा है आपर, three, कितनी apples है आपर, one, two, three, three लिखेंगे, अब किसका sign लगाएंगे, minus का, subtract का, ठीक है, I, I have three apples and I ate two apples, और two apples मैंने खा ली, अब मेरे पास कितनी apples बचिए बटा, how many apples left with me, okay, two apples हो गई, अब हम मेरे पास कितनी apples बचिए बटा, one, ठीक है, one apples left with me, अब question second देखिए, how many dolls, count, one, two, three, four, five, how many dolls बटा, five dolls, right here, five, subtract, अब three dolls, three dolls क्या कर दी बटा बढ़ने है, I gave three dolls to my friends, मैंने अपने friends को दे दी, अब मेरे पास कितनी dolls बचिए बचिए बटा, ठीक है, how many dolls left with me, अब मेरे पास कितनी dolls बचिए बचिए बटा, अब count करना देखो, ये तो मैंने अपनी friends को दे दी, अब ये कितनी बचिए है, one, two, two balls मेरे पास, two dolls मेरे पास बचिए है, ठीक है, two dolls left with me, अब question, अब बटा question third देखिए, how many cakes, बटा मेरे पास कितनी cakes है, count them, count, इन्हें count करना ह two, three, four, five, six, right here, six, subtract, अब two cakes, one और two, two cakes मैंने अपनी friends को दे दिये, ठीक है, अब मेरे पास कितने cakes बचिए है, how many cakes left with me, ठीक है, अब इन्हें count करना है, जो बचिए हुए है ना, बटा, उनको count करना है, one, two, three, four, कितने cakes बचिए हुए है, बटा, four, okay, अब question four देखे बटा, how many pizza, pizzas, बटा, कितने pizza हैं यह देखनो, आपको count करना है पहले ही ने, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, right here, nine, subtract, अब four pizza, आपने खा लिये, ठीक है ना, four pizza आपने खा लिये, ठीक है ना, four pizza आपने खा लिये, अब आपके बस कितने pizza बचिए है, ठीक है, one, two, three, four, five, five, equal to, is equal to five, अब हमार पास कितने pizza बचे हैं, five, how many balls, question five में देखे बटा, how many balls, count, one, two, three, four, five, six, seven, right here, seven, subtract, अब five balls, मैंने अपने friends को दे दिये, one, two, three, four, five, ठीक है, अब मेरे पास कितने balls बची हैं, ठीक है, अब इने, जो बची हुई हैं ने उनको count करो, one, two, two balls बची हुई है, so, two balls left with me, ठीक है बटा, अब आपको ये, मैंने five questions कराए हैं, शहर्द आपको समझ में आ गई होंगे, आपको समझना है, बेटा, शहयद आपको ये समझ में आ ही गए होंगे, आपको बार-बार ये वीडियो देखना है, ठीक है, और उसके बाद में आपको ये pictures draw करना है, ठीक है, ये classwork है, और ये आपको, ये draw करने हैं बेटा, objects draw करने हैं, नोट बुक में, और ये आपको homework करना है, ठीक है, आपको बेटा, chapter का नाम लिखना है, क्या कौन सा chapter है, 4, subtraction, count the object and the subtraction, the numbers, आप देखो बेटा, मैं आपको पहला question करा देती हूं, ठीक है, first questions आपको करा देती हूं, how many ice creams, आपको पहले count करने है, ice cream, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यहार आपको लिखना है, 6 ice cream, और 3 ice cream, आपने खा ठीक है न, I ate 3 ice creams, ठीक है, 3 ice cream, जो कटी हुए ने बेटा, उसको यहाँ पर आपने लिखना है, और कितनी बच गई आप, 3 apples ate कर ली, और कितनी बच गई, how many ice creams left with me, 1, 2, 3, तो यहां क्या जाएगा बेटा, 3 ice creams left with me, ओके, इसी तरह से बेटा, आपको यह सारे sum solve करने है, Okay, thank you